फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं microscope. मैंने आपको पहले भी microscope की सीरीज़ दिखाई दी है, जो कि बेसिक microscope है, जो कि छोटे कम प्राइसेस में और कम बजट्स के अंदर जो microscope आए हुए हैं, जैसे कि ये आपका ट्वेल्व हंड्रेड एक्स जूमिंग के साथ है और एक आपको मिल जाएगा सिक्स हंड्रेड एक्स। और कुछ इसमें अगर सस्ती रेंज में लेते हैं तो फिर सस्ती रेंज में आपको मिल जाएगा यूएसबी टाइप। तो काफ़ी क्लाइंट्स की क्वेरी रहती है कि सर जो microscope वगैरह हैं उन्हें हम सिस्टम पर कैसे देखेंगे, मतलब कि डिस्प्ले अगर हमें इस computer पर कनेक्ट करना होगा तो हम कैसे कनेक्ट करेंगे। तो आज हम उसी के बारे में बात करते हैं और देखेंगे कि हम जो microscope है वो microscope हम किस तरीके से computer पे कनेक्ट कर सकते हैं। तो अपने पास सभी हम देखते हैं, अभी microscope हमने लगाया हुआ है ट्वेल्व हंड्रेड एक्स, जो कि हमने ऑन भी कर लिया है। Twelve hundred microscope twelve hundred X zooming के साथ है। और एक सेकेंड जी, आ, सेट हो गया है, ठीक है। ये हो गया आपका ट्वेल्व हंड्रेड एक्स। और बात करते हैं फिर जिसका छोटा वेरिएंट है आपका सिक्स हंड्रेड एक्स, ये भी microscope आया हुआ है। तो इसे भी हम कनेक्ट करके देखेंगे और सिस्टम से देखेंगे किस तरीके से ये computer पे कनेक्ट होगा। और जो इसका छोटा मॉडल आता है, जो मैंने आपसे भी बात की थी, ये आपका five hundred X and thousand X zooming के साथ जो यूएसबी टाइप है, ये हमें इसमें हम देखेंगे कि ये आप computer से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और आप अपने एंड्रॉयड टीवी पर भी इसे किस तरीके से यूज़ करेंगे। तो देखते हैं हम किस तरीके का फीचर मिलने वाला है। तो सबसे पहले हम कनेक्ट कर लेते हैं, अभी मैं इसे बंद कर देता हूँ एंड अभी हम चलाते हैं। सबसे पहले अभी हम सबसे पहले देखते हैं आपका यूएसबी टाइप। तो अभी हम यूएसबी टाइप की बात करते हैं। हमने लगाया अभी USB type and USB type को मैं अभी कनेक्ट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले इस तरीके का आपको स्टैंड मिलने वाला है बॉक्स के अंदर, और बॉक्स के अंदर स्टैंड मिलने के साथ साथ आपको कनेक्ट कर लेना है। जैसे ये आपका इस तरीके से टू पिन साइड है, तो हमें पिन साइड को इसमें लगा लेना है और ये ऑटो फिट हो जाएगा। ऑटो फिट होने के बाद ये आपका यूएसबी से अभी हम कनेक्ट कर देते हैं। तो मैं इसे यूएसबी से कनेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, अभी हमने कर लिया है कम सिस्टम के अंदर कनेक्ट, तो इसके अंदर पावर आ गई है। ये आपका प्रीसेट होता है जिससे कि आप इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से आप इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अभी हम microscope लगा लेते हैं फ़िलहाल। तो microscope हमने यहाँ पे लगा लिया है।
ठीक है। और अभी हमारे पास फ़िलहाल है रैम, तो हम सिस्टम से कर लेते हैं इसे अटैच। तो हमने सॉफ्टवेयर इसका ऑन कर लिया है, देखिए कनेक्टिंग दिखा रहा है और ये ऑन हो गया है फ़िलहाल। जैसे कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ, सॉरी यहाँ पर एक सेकेंड, जी हाँ देखिए अभी हम इसे इस साइड कर लेते हैं। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, जैसे कि अभी हमारे पास एक आईसी है, हम कुछ आईसीज वगैरह भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए किस साइड से है सीधी, ठीक है। ये देखिए एच एट फोर सिक्स, जो कि आप वीडियोस के अंदर प्रॉपर क्लियर दिख रहा है, computer के ऊपर भी आप जैसे कि देख सकते हैं, computer पे भी आप देख सकते हैं कि H eight four six three four C one I C है। बात करते हैं हम रैम की, जो रैम चिप लगी हुई है इसके ऊपर, वो रैम चिप लगी हुई है Hynix H Y five P S one G one six three one. तो ये भी आई सी लगी हुई है और ईजिली आप देख सकते हैं। और बात करते हैं अगर हम रैम रैम के ऊपर, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि बहुत छोटी आईसी है एंड इस पर आपको लेंस की ज़रूरत पड़ती है। तो अभी हमने चेक किया है microscope के ऊपर और कनेक्ट किया है पीसी से। तो ये था हमारा 500x जूमिंग के साथ जो कि हमने कनेक्ट किया हुआ था। तो अभी हम दूसरा कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमने 500x जूम के साथ कनेक्ट किया था। अभी हम बात करते हैं, कनेक्ट करते हैं 1000x। तो 1000x भी अपने पास है स्टॉक के अंदर, तो मैं 1000x भी अभी हम चेक कर लेते हैं कि किस तरीके की 1000x की भी क्वालिटी है। तो सेम वही है, स्टैंड वगैरह सभी चीज़ें इसमें ही है। तो अभी हम इसे निकाल लेते हैं अलग। तो ये आपको मिलने वाला है थाउजेंड एक्स के साथ, ये आपको थाउजेंड एक्स के साथ मिलेगा। तो हम इसे भी कनेक्ट कर लेते हैं इसी माइक इसी स्टैंड के ऊपर। तो वही प्रोसेस है सभी में। तो इसे अभी हमने कर लिया कनेक्ट। बाकी हम वायर इसका लेंथ जो है, वायर की लेंथ भी काफ़ी बड़ी है, तो इसे अभी हम रख लेते हैं यहाँ पर और इसे कर लेते हैं हम कनेक्ट यूएसबी के थ्रू। तो अभी हो रहा है इंस्टॉल, और इंस्टॉल होने के बाद इसके अंदर लाइट का प्रोसेस, ये देखिए यहाँ से हो जाएगा, लाइट इंक्रीज हो जाएगी। एंड सॉफ्टवेयर को हम एक बार बंद करके दोबारा चला लेते हैं। तो कनेक्टिंग शो हो रहा है और ये कनेक्ट का ऑप्शन आ गया। तो सबसे पहले देखिए एक चीज़ और मैं दिखा देना चाहता हूँ कि microscope को यूज़ करने से पहले इसका कवर हमें हटा देना है, ठीक है। इस साइड इस तरीके का कवर होगा तो हमें हटा देना है, ठीक है। तो ये हमने हटा दिया है। एंड अभी हम कर लेते हैं इसे दोबारा से कनेक्ट, रिकनेक्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि किस तरीके की इसकी क्वालिटी है।
सॉरी हमें जूमिंग क्लियर करनी पड़ेगी इसकी। ओके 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 ओके, ठीक है। ये देखिए, तो जैसे कि कॉफ कटिंग के लिए भी कहते हैं कि सर कॉफ कटिंग के अंदर ट्रैक्स देखने हैं तो बहुत ही ईजिली देख सकते हैं आप, क्वालिटी कितनी अच्छी है microscope की। आपको ईजिली एक एक चीज़ आपको परफेक्ट दिखता है। इसके अंदर आपके रजिस्टर रजिस्टर पैक लगे हुए हैं थ्री आर ज़ीरो, ये थ्री आर ज़ीरो, जो कि आप इजीली इसके अंदर वीडियोस के अंदर देख सकते हैं। इसमें छोटी आईसी लगी हुई है एक, ये एच एट फोर सिक्स ये भी आईसी लगी है। दूसरा अभी हम बात करते हैं कि सर ये तो रैम पे क्या नाम है आईसी लगी हुई है, ठीक है। इसमें देखिए कितनी अच्छी क्लियरिटी है और सब कुछ एकदम क्लियर दिख रहा है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी लेंस वगैरह से रिगार्डिंग। बात करते हैं अगर हम आईओ देखते हैं कि जैसे अभी हमारे पास एक आईओ है, तो हम आईओ भी चेक करते हैं कि सर आईओ इसमें किस तरीके से दिखेगी। तो हमने आईओ निकाल ली है एंड अभी हम रैम हटा देते हैं और यहाँ पर रख देते हैं आईओ। एंड ये देखिए, तो अभी हम बात करते हैं आईओ की। अगर हम बात कर रहे थे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लगी हुई है B Q sorry B nine zero one two Q F A three I O है, ठीक है। तो बिल्कुल ईजिली नीट एंड क्लीन एकदम क्लियर दिखा रहा है और सब कुछ साफ़ है। और वीडियो में भी आप देख सकते हैं computer पे ये कनेक्ट है और बिल्कुल एकदम क्लियर हमें फ़ोटो शो हो रहा है। तो अभी हम बात करते हैं, अभी हमने यूएसबी टाइप दोनों हमने देख लिया है, तो हम चेक करते हैं अब दोनों microscope जो कि आपकी स्क्रीन के साथ है। स्क्रीन पे भी देखेंगे और वैसे भी नॉर्मल भी हम देखेंगे। तो अभी हम यूएसबी टाइप इसमें से हटा देते हैं और बात करते हैं हम अभी सिक्स हंड्रेड एक्स microscope की। तो ये हमने ऑन कर लिया, पावर बटन इसका यहाँ पे दिया हुआ है, वीडियोस के अंदर आप देख सकते हैं। पावर बटन है, मीनू है, मोड है, up and down and okay का ऑप्शन है। तो हम इसे इसी स्टैंड के अंदर लगा लेते हैं, बाकी इसका स्टैंड अलग है। तो हमने इसी स्टैंड के अंदर हमने फिट कर दिया है। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं रैम, रैम के अंदर किस तरीके की इसकी क्वालिटी है। तो यहाँ देखो, देखिए आप, तो अभी हम यहाँ से क्लियर कर लेते हैं इसे। ये देखिए, तो इस स्क्रीन के अंदर भी आपको एकदम क्लियर नज़र आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, एक्चुअली वीडियोस में क्लियर नहीं आ रहा है यहाँ पे, बट मैं आपको सिस्टम पे दिखाता हूँ। कोशिश करूँगा बिल्कुल कि सब कुछ शेयर हो, क्योंकि वीडियोस में ना लाइटिंग वगैरह का इशू रहता है तो फिर कैमरे पे सपोर्ट नहीं कर पाता। तो बाकी मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ सिस्टम से, और सिस्टम से कनेक्ट करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसकी वीडियोस जो है, जो स्क्रीन पर आती है, वो computer से कैसे कनेक्ट होगा। तो हम इसकी क्या करते हैं, सबसे पहले केबल ले लेते हैं और केबल को हम कनेक्ट करते हैं computer से।
ये इसमें आपको केबल मिलेगी और केबल हम सिस्टम microscope से computer को कनेक्ट कर लेते हैं। मैं इतने कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि हमने अभी पावर से इसे कनेक्ट कर लिया है यूएसबी के थ्रू, तो हमने microscope के कनेक्शन कर दिए हैं। इसमें कोई ज़्यादा बड़ा कनेक्शन नहीं है कि आपको केबल मिलेगी, केबल से आपको यूएसबी से डायरेक्ट microscope के पीछे कनेक्शन दिया हुआ है, वहाँ पे आपको इंसर्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर हमने इंसर्ट करने के बाद देखिए जो आपको आईसी दिखाई थी हमने यहाँ पे H Y N X Hynix का H Y five P S one G one six three one C. अब देखो बिल्कुल क्लियर नीट एंड क्लीन, आपको एडजस्ट करना होगा थोड़ा, एडजस्ट करने के बाद आपको बिल्कुल आपका परफेक्ट नज़र आएगा। आप ये आईसी भी देख सकते हैं H eighty four six three four C one, बिल्कुल परफेक्ट नीट एंड क्लीन आपको शो हो रही है। सेम वही प्रोसेस इसके अंदर भी है। तो इस तरीके से आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो बात करते हैं हम आईओ की। आईओ भी हम इसके अंदर देखते हैं कि सर आईओ कैसे दिखेगी। तो अभी हमारे पास बिल्कुल नई आईओ है और हम नई आईओ को इसके अंदर, सॉरी यहाँ पर ये देखिए, हम यहाँ से कर लेते हैं, कर लेते हैं इसे थोड़ा एडजस्ट। लाइटिंग वैसी हो रही है तो ये देखिए, देखिए E N E K B nine zero one two Q F A three बिल्कुल परफेक्ट एकदम नज़र आ रहा है। और रीज़न क्या हो रहा है कि नीचे रिफ्लेक्शन आ रहा है, लाइटिंग लगी हुई है, इस वजह से रिफ्लेक्शन का इश्यू हो रहा है। नहीं तो जैसे ही आप इसे सेटअप पे एक बार सेट कर देंगे, सेट करने के बाद आपको एकदम परफेक्ट नज़र आएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा दिखा भी पा रहा हूँ और आप देख भी पा रहे हैं कि के बी नब्बे बारह Q F A three model है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन दिख रहा है। N three A double one three seven K C A one three double one zero five. और डायरेक्ट अगर हम कैमरे की बात करते हैं इसे देखने के देखने के लिए तो ये देखिए, तो कुछ कुछ साफ सा नज़र नहीं आता है, तो हमें लेंस लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो बात करते हैं हम अभी फ़िलहाल ट्वेल्व हंड्रेड एक्स जूमिंग के साथ जो हमारा microscope है बड़ा साइज़, हम उसे कनेक्ट करके देखेंगे और उससे देखेंगे कि किस तरीके से हम computer पे कनेक्ट करेंगे। अभी हम फ़िलहाल इसे हटा देते हैं और हटाने के बाद अब हम लगाते हैं twelve hundred X. Twelve hundred X हम इसे अभी इसकी भी क्वालिटी चेक करेंगे और किस तरीके से इसे यूज़ करेंगे वो भी हम देखते हैं। तो ट्वेल्व हंड्रेड एक्स हमने अभी लगा लिया है और लगाने के बाद हम इसे अपर साइज़ कर देते हैं। आप इसमें एडजस्टमेंट दिया हुआ है, आप उसके हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं, अप एंड डाउन जिस तरीके से भी आप इसे एडजस्ट करना चाहें तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको अपने यूज़ के रिगार्डिंग किस तरीके से इसे यूज़ करना है। तो अभी हम कर लेते हैं इसे यूएसबी से कनेक्ट।
तो जैसे कि हमने अभी microscope के अंदर केबल फिट कर दी है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर आप जो मोबाइल में लगती है माइक्रो टाइप, वो हमने कनेक्ट की हुई। तो इसे कनेक्ट करने के बाद microscope हम इसके अंदर लगा देते हैं और लगाने के बाद जो केबल है हमने जो माइक्रो टाइप है वो हम इससे एडजस्ट कर लेते हैं और उसे कर लेते हैं हम अपने सिस्टम से कनेक्ट। तो हमने सिस्टम से कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर ऑप्शन आते हैं आपको, मैं आपको दिखा देता हूँ। स्क्रीन पे ऑप्शन आएंगे आपके तीन तरीके के। क्लियर नज़र नहीं आ रहा है, देखिए जी ठीक है। इसमें आता है पीसी कैमरा का ऑप्शन आएगा, जैसे आप कनेक्ट कर देंगे तो इसे आपको अप डाउन करके देखिए यहाँ पे मास स्टोरेज, रिकॉर्डिंग मोड और पीसी कैमरा। तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद ओके प्रेस करना है। ओके प्रेस करने के बाद ये इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी हम इसे लगा देते हैं डायरेक्ट स्टैंड के अंदर। स्टैंड के अंदर लगाने के बाद हम इसे कर देते हैं ओके। तो अभी हम ओके करने के बाद यहाँ से रिट्राई कर लेते हैं और रिट्राई करने के बाद देखिए ये कनेक्ट हो गया है। तो अभी कनेक्ट करने के बाद हम इसकी क्लियरिटी भी देखेंगे। हमने रख लिया एक पेपर और पेपर रखने के बाद हम रखते हैं एक रैम, ठीक है। हम इसे कर लेते हैं अभी एडजस्ट। तो जैसे कि ये कनेक्ट हो गया, कनेक्ट करने के बाद हम देख रहे थे सेटिंग, आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। एडजस्ट करने के बाद जैसे कि रैम लगी हुई है तो हम रैम के अंदर फिर दोबारा से देखते हैं आईसीज वगैरह। और आईसीज अभी हम रैम को रख लेते हैं microscope के स्टैंड के नीचे, मतलब microscope की लाइटिंग के नीचे। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने फुल्ली एडजस्ट कर दिया है, सेटिंग्स वगैरह कर दी हैं। तो देखिए यहाँ पे प्रॉपर दिखा रहा है सिस्टम के अंदर कि H eight four six three four C one I C number, छोटी आईसी लगी हुई है। छोटी आईसी कौन सी? ये वाली। ये आपकी जो आईसी लगी हुई है वही आप क्या सिस्टम के अंदर देख रहे हैं। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जी हाँ, एक्चुअली लाइटिंग का रिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इस वजह से प्रॉब्लम हो रही है। देखिए ये रैम है, रैम की हम बात करते हैं बीस छोटी आईसी की, और जो इसके ऊपर रैम चिप लगी हुई है हम उन्हें भी देखते हैं। तो सिस्टम एडजस्ट है एंड एडजस्ट होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये रैम आईसी लगी हुई है हाइनेक्स की, तो इस प्रॉपर दिख रहा है। एंड बात करते हैं हम, ये देखिए आपको सेटिंग के हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा एंड परफेक्ट आपको सभी चीज़ें ऑटो आप उस पर देख सकते हैं। एंड बात करते हैं हम आईओ की, तो आईओ की रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे और आईओ भी हम इसके अंदर देखेंगे।
आईओ हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दी है, सॉरी इसके नीचे लगा दी है लेंस के। तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं के बी नब्बे बारह Q F nine F Q F A three. देखिए आपको सेटिंग्स जो है वो अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करनी है। एडजस्ट करने के रिगार्डिंग आप देख सकते हैं, देखिए अभी हमने एडजस्ट किया तो बिल्कुल नीट एंड क्लियर आ गया। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि इसे अप भी ले जा सकते हैं, डाउन भी ले जा सकते हैं। ये देखिए, तो अभी फ़िलहाल हमने कर दिया इसे डाउन, और यहाँ से आप इसे जैसे ब्लर हो गया तो आप यहाँ से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपका सारा एडजस्टमेंट के ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से उसे सेट किया हुआ है। तो जब भी ब्लर हो या फिर आपको क्लियर इमेज नहीं आ रही है तो आपको केवल इससे प्रीसेट से आपको इसे क्लीन करना है, मतलब एडजस्ट करना है कि जहाँ पर आपको प्रॉपर तरीके से दिखने लग जाए। तो इसके अंदर अभी हमें फ़िलहाल प्रॉपर दिखने लग गया है, तो अभी हम आयो रख देते हैं। और बात करते हैं कैमरे की, तो कैमरे के अंदर आपको सारे के सभी के सभी फीचर मिलेंगे। इसके अंदर भी आपको सारे मोड वगैरह सारी चीज़ें हैं। तो देखिए आपकी इस, इसकी वीडियोस वगैरह भी हमारे चैनल पे, YouTube चैनल पे प्रॉपर डली हुई है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। इसके सारे फीचर्स वगैरह आपको सभी ए टू जेड हमने दिखाया हुआ है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप अगर कोई भी microscope यूज़ कर रहे हैं तो उसके कमेंट्स और आप सुझाव हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन बॉक्स में बताइएगा। एंड आप किस प्रोडक्ट की वीडियोस चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर बताइएगा, हम ज़रूर उस पर वीडियो शूट करके दिखाएंगे आपको और कोशिश करेंगे कि आपके सभी डाउट्स वगैरह हम सारी चीज़ें क्लियर कर पाएँ। तो मिलते हैं आपसे एक नए प्रोडक्ट के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you very much, bye bye.
यदि आप ये प्रोडक्ट परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। रिपेयरिंग से रिलेटेड आपको यहाँ पर सभी प्रकार के प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। ग्रुप ज्वाइन करने के लिए हम टेलीग्राम ऐप पर सर्च में B R Infotech Meerut type करेंगे और Refixtool आइकन वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। आपको यहाँ पर सभी प्रकार के प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे।